हेलो स्टूदेंट्स वेल्कम टू अकेनॉनिकल क्लासे इन लास्ट वीडियो हमने इस टाइकोमेट्रिक के सारे कंसेप्स बहुत अच्छे से पड़े ठीक है तो इस वीडियो में अब हम उस पे बेस जितने भी निमेरिकल प्रॉब्लम्स पॉसिबल हैं हम वह सारे करेंगे इस वीडियो के अंदर हम एप्लिकेशन सीखेंगे कि उसको अप्लाई कैसे किया जाता है ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टार्थ कर्यों चquiद टीक काल् कुलेटलम्स पार्बंश थालेश्ता अंद अंधरम्स प्रॉड्ट के रिएल और प्रॉडड गॉड्ट के प्रॉड्ड के रॉडD को इंधरख ऑंछ य्भंस प्रॉड थार्बिकेशन रोन कल्स प्रॉड्ड प्रॉड्यो टोड्म्स of carbon is burned in air ठीक है और इसी question का B part भी है B part में बोलता है 1 mole of carbon is 1 mole of carbon is burned in 16 gram of di oxygen clear है तो question क्या हम हो रहा है कि हमें amount of CO2 find out करनी है quantity find out करनी है कि कितना CO2 produce होगा जब carbon जो है burned होगा air में ठीक है और second case में 1 mole carbon को burn करेंगे 16 gram di oxygen में ठीक है तो चलिए इसका solution स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम A को solve करेंगे पहले हम equation बनाते हैं हमें बोले के 1 mole carbon 1 mole carbon को बर्न किया आपने किस में air में मतलब oxygen produced क्या हुआ CO2 यही produced हुआ ठीक है यही थी आपकी equation अब इस equation को सबसे first step जो है हमारा balancing of chemical equation स्टाइक्योमेट्री के question start करने से पहले आपका सबसे पहला नजरिया जो होना चाहिए वो किस तरफ होना चाहिए कि हमें इस equation को balance करना है तो carbon 1, carbon 1, oxygen 2, oxygen 2 balance, हमारी equation क्या है balance, अब उसके बाद जो second step है second step में हमें क्या करना है हमें moles find out करने है जो हमें given है, ठीक है तो यहाँ पर मुझे given क्या है देखो सबसे फहले, given मुझे क्या है मुझे given है moles of carbon moles of carbon is equal to 1 मुझे यह पता है कि मुझे carbon के mole 1 given है ठीक है तो carbon के जो मुझे mole given है तो मुझे यहाँ पर mole निकालने की ज़रोती नहीं पड़ी क्योंकि मुझे पहले carbon का mole 1 है तो बस molar ratios निकालते है क्योंकि इन सब में अगर कोई common चीज है that is molar ratio वो बिलकुल common चीज है ठीक है तो molar ratio किसकी निकालते है carbon का given है carbon dioxide निकालना है तो लिखें nc upon nco2 यही आएगी ठीक है psychometric coefficient of carbon क्या है 1 psychometric coefficient of co2 क्या है 1 तो इनकी ratio क्या आगी 1 ratio 1 आगी ठीक है तो चलिए आपके पास जो मतलब number of moles आगए वो कितने आगए आपके पास 1 आगए clear इतना अब हमें find out करना है मतलब हमारे पास number of moles of carbon 1 है और number of moles of co2 भी क्या है आपके पास 1 है तो चलिए देखें यह इसके equal है हमारे पास यहाँ से find out हो गया number of moles of co2 कितने हो गया 1 mole कितना mole हो गया 1 mole ठीक है अब number of moles of co2 अगर आपको पता लग गया तो हम formula पूट कर से n is equal to given mass upon molecular mass number of moles आपको बता है 1 given mass आपको find out करना है molecular mass कितना होता है carbon dioxide का c o2 का कितना हो गया 12 plus 2 into 16 कितना हो गया 44 total ठीक है 44 units हो गया तो यहाँ पर 44 लिखेंगे ठीक है cross multiply करिए 1 आपने इसको cross multiply किया यह इदर चला गया यह इदर चला गया ठीक है तो आपके पास यहाँ पर unit किया w is equal to 44 grams जो आपके पास given जो आपको given mass था जो आपको amount find out करना था वो कितना हो गया आपका 44 gram ठीक है very easy question कुछ भी नहीं था इस question में बहुत असान question था आप फिर सा समझते है जब carbon ने oxygen के साथ reaction की तो product क्या बना CO2 step by step जैसे मैं करवारी है step by step जाना ठीक है नहीं तो आप miss कर देंगे carbon plus O2 gives you CO2 तो हमें given क्या था one mole of carbon यह मुझे question में given था कि carbon का एक mole burnt किया है अपने air में देखिए one mole of carbon is burnt in air तो मतलब carbon का mole कितना given है one तो मैंने क्या निकाल दिया molar ratio निकाली molar ratio क्यों मैंने यहापर यह उज़ करी क्योंकि इन compounds के अंदर इन reaction के अंदर अगर कोई चीज same है तो वो आपकी molar ratio same है ठीक है तो इसलिए मैंने क्या किया molar ratio उन दोनों की निकाली एक जो मुझे given था दूसरा जो मुझे find out करना था ठीक है तो carbon का मुझे given था one दूसरा number of moles मुझे find out करने थे ठीक है इसलिए मैंने उसको लिखा तो coefficient carbon का क्या था one और CO2 का क्या था one तो यहाँ से number of moles आपने find out कर लिया one निकाल के ठीक है तो आप में given जो आपके पास यह है weight है कितना CO2 प्रोड्यूस हुआ वो आपने find out कर लिया by solving the equation चली students अब इसका second part solve करते है second part में मुझे क्या बोला था one mole one mole of carbon is burned in 16 gram of di oxygen ठीक है di oxygen तो मेरे पास reaction थी carbon में oxygen एड़ किया product बना CO2 यही reaction थी अब उसने बोले एक mole carbon को 16 gram di oxygen में आपने burn कर दिया ठीक है अब बताएं कितनी carbon dioxide produce हुई है तब फिर से simple है फिर से लिखिए what is given given is equal to क्या O2 का कितना 16 gram यह आपको mask given है इसका अगर आपको mask given है यहां से तो mask given है तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला था जो भी value given हो उसका आपने क्या निकालना है mole निकालना यह आप हिंदी में, इंग्लिस में, उर्दू में, पंजाबी में जो भी language आपको आती है आप इसे as a shortcut अपनी notebook में add कर लीजे ठीक है whatever is given, find its mole whatever is given, मैंने आपको पहले ही बता है whatever is given जो भी आपको value given है उसका आपने क्या करना है, find its mole इसके mole find करनो तो करने है, तो आपको तो oxygen के 16 gram given है, formula रगा दो w upon m लगा दिया formula, ठीक है तो यहां पे n की value आपको find out करनी है 16 upon 32 molecular mass, उसका oxygen का molecular mass कितना होगा, 32 होगा और 16 आपको given है, तो यह cancel करो n के आगा, 1 by 2, ठीक है n की value क्या होगा, यह आपके पास, 1 by 2 यह आपके पास n आगा, किसका oxygen का चलिए, n आगा oxygen का ठीक है, अब आपके पास oxygen का N आगया, अब आप क्या करेंगे molar ratio निकालते है, now find out the molar ratio किस-किस की निकालनी है, oxygen के CO2 की निकालते है, क्योंकि oxygen given था हमें यहाँ पर, अब हमें first step जो मेरा था, whatever is given, find its mole ठीक है, second step में जो हमें निकालना है, मुझे यहाँ निकालना का जो हमें find out करना है, अब हम second race में उसका mole निकालेंगे, ठीक है तो उसके mole को निकालने के लिए पहले molar ratio लिखते है NO2 upon N CO2, ठीक है, जो की molar ratio की आ रही है, 1 upon 1 यही आएगी molar ratio, कोफिशेंट, स्टाइकियोमेटर कोफिशेंट of oxygen is equal to 1, और CO2 का भी जो स्टाइकियोमेटर कोफिशेंट है वो भी क्या हो गया, आपका बान हो गया, clear इतना, चलिए अब number of moles आपने किस के निकाले, O2 के निकाले, number of moles यहाँ पर number of moles of O2 कितना है, half, तो यहाँ पर number of moles of O2 की जगह value तो देखिये, half upon NCO2 is equal to 1 by 1, यहाँ आपके पास, ठीक है, अब आपके पास अगर यह value आगई है, तो अब आप इसको कैसे कर सकते हैं, number of moles of CO2 अब आप क्या कर सकते हैं, इसको अगर मैं easy form में लिखू, easy format में लिखू, तो मैं इसको calculate करने के लिख सकते हूं, मतलब इसके नीचे 1 है, तो हम इसको उल्टा कर देंगे, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा, 1 upon 2, 1 upon 2 into 1 upon N by CO2, यही होगा, ठीक है, is equal to 1 by 1, यहाँ तो यह क् क्या हो जाएगा, NCO2 is equal to 1 by 2, आपके बास number of moles of CO2 कितने आगे, 1 by 2 आगे, अब आपके बास number of moles of CO2 अगर 1 by 2 आगे, तो बस formula put करीए अपना, formula put क्या करेंगे, N is equal to given mass upon molecular mass, ठीक है, N कितना है, 1 by 2, is equal to W आपने find out करना है, molecular mass कितना हो था, 44, अभी हमने last उसमें निकाला था, ठीक है, तो अब इसका 44 आएगा, तो इसको उपर लेकर जाओ, तो यह क्या cross multiply होगा, इसको उपर लेकर जाएगे, तो क्या हैगा, 44 upon 2 is equal to W, तो यह कितना आगया, 22, कितना आगया, 22, ठीक है, तो weight is equal to, तो यहाँ पे आपने जो weight find out किया, weight कितना आगया, 22 gram of CO2, इधर से ज 22 gram of CO2 produced, जब आपने carbon को burn किया, इन, कितने gram oxygen में, 16 gram oxygen में, very very important, फिर से बताती हूँ, जो आपको given था, आपने उसका mole find out किया, second, उसके बार mole कैसे find out किया, आपको given mass given था, molecular mass डाला, number of moles आपके पास आगे, number of moles जब आपको एक के पता लगे, तो दूसरे के number of moles तो आप निका CO2 के कितने आगे, half values पुट कर दी, आपने आपे, NO2 की half आईती है, half value पुट कर दी, अब CO2 के half आगे, तो इसका number of moles पता ही लगे, अब आपको molecular mass CO2 का पता है, तो यहां से given mass आप find out कर सकते हो, by putting value, तो आपके पास weight कितना आगे, 22 gram of CO2, very very important, आपको यह practice करनी पड़ेगी, तभी है questions आएंगे, और कोई doubt है, तो आप comment section में, मुझसे बहुत easily, पोच सकते हो, बिलकुल free of cost है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, आराम से पूछिए, चली, students, अब second question लिखते है, find the volume of CO2, लिखेंगे question, find the volume of CO2 produced, हमने CO2 का volume, find out करना, जो produce हुई है, when, 25 gram, when, 25, it's not 28, it's 25, when, 20, यह तू छोटा लग रहा है, when, 25 gram of ZnCO3, ZnCO3 is zinc carbonate, ठीक है, is heated at STP, heated की जगाँ, decomposes भी आ सकता है, decomposes at STP, क्योंकि carbonates वैसे ही बहुत unstable होते हैं, जरा से heat करोगे तो वो breakdown हो जाएंगे, ठीक है, तो reaction क्या बनेगी, zinc carbonate ZnCO3, heat कर दिया, उसको क्या बना product, zinc carbonate plus CO2, यह आपके पास हो गया, ठीक है, अब सबसे पहले आपका काम क्या है, आपने क्या लिखना है, given, कभी भी कोई भी numerical solve करना होता है, तो सबसे पहले आपने लिखना होता है, कि आपको given क्या है, क्या given है, 25 gram zinc carbonate, ठीक है, तो आपको given क्या है, weight given है zinc carbonate का, to 25 gram, clear है, अब तो बहुत ही easy है, आपको निकालना क्या है, सबसे पहले, आपको given क्या है, 25 gram zinc carbonate, find out क्या करना है, volume किस का, CO2 का, तो सबसे पहला step क्या था, जो भी आपको given है, इसके हम क्या निकालेंगे, number of moles, हम क्या करेंगे, find करेंगे, इसके, पहला step, पहला step हमने, जो हमें given हो, तो उसका number of moles, find out करते हैं, second step में, हमें जो निकालना है, उसके number of moles, find out करते हैं, ठीक है, तो पहले step में, zinc carbonate के number of moles, find out करते हैं, हमें given ही है, तो formula लगेंगे, n is equal to w upon m, ठीक है, तो molecular mass पहले निकालना पड़ेगा, molecular mass क्या होगा, zinc carbonate का, zinc होता है, 65 plus carbon क्या होगा, 12 plus, प्लस आपके पास क्या oxygen, तो 16 into 3, यही होगा, 16 into 3, तो आपके पास यह total कितना हो जाएगा, 65 plus 12 plus 48, है ना, 65 plus 12 plus 48, आपके पास यह आ गया, तो total करेंगे, तो total आपका बन रहा है, 125 units, इतना ही इसका molecular mass है, ठीक है, तो N कैसे निकालेंगे, N is equal to 25 upon 125, ठीक है, डिवाइड करें, डिवाइड करके जो आपके पास अंजर आ रहा है, that is N is 0.2, N की value क्या है, यहाँ पर N is equal to 0.2, N किसका है यह, किसका N निकाला हमने, ZNCO3 का, number of moles of ZNCO3 कितने आगे आपके, 0.2, ओ, चलिए, बाइड इस number of moles of ZNCO2 आगे, बाइड हमें, second step में क्या करना है, किसके number of moles निकालने है, आप हमको number of moles नיקालने, find out करने है, किसके find out करने है number of moles, जो हमें, चाहिए, हमें चाहिए, क्या SO2 चाहिए, तो चलिए, उसको कैसे निकालेंगे, molar ratio से, तो मेहाँ रेषयो यहाँ पर n z n co3 divided by n co2 यह है आपके पास ठीक है इसी के निकालने तो z n co3 क्या है स्टाइकिमेट्रिक ओफिशेंट 1 divided by इसका भी क्या है स्टाइकिमेट्रिक ओफिशेंट 1 ठीक है तो इसके आपको वेल्यू पता लगी 0.2 तो यहाँ पर वेल्यू स्पूट करेंगे यहाँ पर वेल्यू स्पूट करिए 0.2 upon n co2 ठीक है इसको इधर लेके जाहिए तो आपके पास इसके भी नंबर ओफ मोल्स कितने आगे इसको n co2 is equal to 0.2 यह भी नंबर ओफ मोल्स किसके आगे आपके co2 के नंबर ओफ मोल्स आगे अब आपको co2 के नंबर ओफ मोल्स आगे तो वॉल्यूम फाइंड ओट करना है सिंपल वॉल्यूम एट स्टीपी पर वॉल्यूम फाइंड ओट करें तो सिंपल वेरी इजी अब वॉल्यूम और मोल्स का क्या रिलेशन है भाई यही है तो इसको फाइंड ओट करना है यहाप पर गिवन वॉल्यूम फाइंड ओट करना है आपको नंबर ओफ मोल्स गीवन है वॉल्यूम जो टोटल आएगा वो कितना आएगा 0.2 x 22.4 लीटर कितना आएगा 4.48 लीटर तो आपके पास जो जिवन वॉल्यूम जो आपने find out करना था CO2 का वो ये था ठीक है इतना वॉल्यूम हमें चाहिए किसका वॉल्यूम चाहिए CO2 का वॉल्यूम चाहिए इतना वॉल्यूम रिक्वाइड है CO2 का जब आपका zinc carbonate zinc oxide और CO2 में change होता है तो आपको इतना वॉल्यूम produce होता है very important ओके चलिए student now write down the next question if question next लिखते हैं if 32 gram of methane is burned in air ठीक है या in presence of air then find out then find amount of CO2 produced कितने amount की CO2 produced हुई है आपको वो find out करना है ठीक है तो सबसे पहले जब हम क्या लिखेंगे equation लिखेंगे methane में methane को oxygen में burn किया तो product बनेगा CO2 प्लस water it's 2 तो यहाँ पर 4 hydrogen है balance करने कलिए मैं एहाँ पर 4 लगा दिया oxygen कितना होगा 2 oxygen यहाँ पर 2 है यहाँ पर 2 है 2 2 2 प्लस 2 कितना होगा 4 total यहाँ पर 2 है तो मैंने यहाँ पर लगादे 2 2 जा कितना होगा आपका 4 आ गया carbon 1 था तो carbon 1 था आपको सब कुछ मतलब equation आपकी क्या होगी balanced अब equation balance करने के बाद पहला step है जो भी आपको equation given हो उसको आप balance करें second step में आपने क्या लिखना है जो भी आपकी given values है given ठीक है आपको given क्या है w of methane methane के w given है weight given है जो कि कितना है 32 gram given है clear है तो बस weight का और उसका formula लगा हो n is equal to w upon m तो ch4 का पहले तो m निकालो ch4 12 plus 4 into 1 तो कितना हो गया 16 units आ गया ठीक है तो 16 units को direct put करें number of moles आपने find out करने है 32 आपको given है 16 नीचे है तो number of moles आपके कितने आप जाएंगे 2 n is equal to 2 आ गया किसका ch4 का number of moles of ch4 कितने है 2 clear है पहले आपने mole निकाल लिया किसका value given थी अब हमें किसका mole निकालना है जो आपको find out करना है तो यहां पर find out क्या करना है CO2 CO2 का mole निकालेंगे किसकी हल से molar ratio की हल से क्योंकि एक molar ratio ही है जो इन सब चीजों को relate कर रही है और जिसकी value change नहीं होती ठीके तो अब देखिए हम लिखते है है NCO2 ठीक है sorry CH4 लिखते हैं पहले NCH4 divided by NCO2 NCH4 क्या है आपका 1 1 है यह आपर ठीक है CO2 कितना given है आपको CO2 भी 1 given है तो बस आपके पास NCH4 की value आ गई है तो NCH4 की value put करें हो कितनी आ जाएगी देखिए तो आप यहीं पर value put कर देते हैं NCH4 की value 2 आई है NCO2 is equal to 1 by 1 तो इसको इधर लेकर जाओ तो इसको इधर लेकर जाओ तो इसका मतलब आपके पास NCO2 है वह कितना आ गया 2 ठीक है आपने number of moles of carbon dioxide भी कितने find out कर लिए 2 find out कर लिए अब आपके पास number of moles आगे अब आपको क्या बताना था कितना amount of CO2 produced हुआ ठीक है तो फिर से formula लगाई है for CO2 for CO2 N is equal to given mass upon molecular mass ठीक है given mass आपको कितना find out करना है तो N की value अगर यहाँ पर 2 है 2 is equal to W upon CO2 का molecular mass 44 होता है कैसे CO2 12 plus 16 into 2 ठीक है तो यह कितना हो गया 32 plus 12 कितना हो गया 44 units तो चलिए 44 units यहाँ पर add करिए किया आपने आप इसको cross multiply कर दीजे ठीक है W1 1 को उदर ले जाए 44 को इदर ले जाए तो 2 into 44 is equal to W जो कि किसके equal आएगा 2 into 44 is equal to W किसके equal होगा 88 grams is equal to W तो यह आपका given amount CO2 sorry CO2 इतनी amount of CO2 क्या होगी आपकी release होगी ठीक है amount of CO2 evolve इतने amount कि आपकी CO2 क्या होगी evolve होगी ओके कि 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 कि